Dhirendra Shastri, मैं तो जोकर ही कहता हूँ उनको। वो क्यों कहता है आपसे कि दान दो? इसलिए कि वो चमत्कारी नहीं है। हम इन चीज़ों को नहीं मानते क्योंकि आपके अंदर अंधविश्वास है। जब लोग ये कहते हैं, जब उनके उनकी पार्टी के पार्लियामेंट की मेंबर ये कहती है कि चाकू तेज़ रखो, गर्दन काटने के काम आएगा। जब उनका ही एक मिनिस्टर ये कहता है कि अब हिंदू, इस देश को hindu rashtra बनाने का वक्त आ गया है और उनके सामने बाकायदा hindu rashtra के नारे लगाए जा रहे हैं। एक एक जोकर आए हैं महंत, जोकर महंत कहता हूँ मैं तो उनको, वो कहते हैं तुम मेरा साथ दो, मैं तुम्हें hindu rashtra दूंगा।
कौन सर, कौन?
Dhirendra Shastri, मैं तो जोकर ही कहता हूँ उनको।
जोकर क्यों कहते हैं सर? अभी लोग इतने मतलब प्रभावित हैं उनसे, वो पर
कोई प्रभावित नहीं है, कोई चमत्कार, चमत्कार को नमस्कार है। देखिए हमारे अंदर और आपके अंदर ये भी एक फ़र्क है, हम इन चीज़ों को नहीं मानते। इसलिए आपने देखा होगा मुसलमान ज़्यादा इन चीज़ों पे यकीन नहीं रखता। मज़ारों पर हम दस परसेंट जाते हैं, नब्बे परसेंट आप जाते हैं, क्योंकि आपके अंदर अंधविश्वास है। हमारे अंदर दस परसेंट है अंधविश्वास, मैं मानता हूँ, लेकिन हमारे पास, हमारे यहाँ नब्बे परसेंट नहीं है, आपके यहाँ नब्बे परसेंट अंधविश्वास है। आप मुझे बताइए,
लोग तो मौलवियों के पास भी जाते हैं, ताबीज़ बनते हैं, बहुत सारी चीज़ें पढ़ी जाती हैं, तो वो भी तो चमत्कार है।
अंधविश्वास है, अंधविश्वास है, मैं नहीं मानता उनको।
आप नहीं मानते उनको? लोग जाते हैं लेकिन
जो पीर फ़कीर के चक्कर में पड़ता है, मैं तो बिल्कुल मानता नहीं उनको।
लेकिन जाते हैं लोग,
जाते हैं, मैं कह रहा हूँ ना कि दस परसेंट है हमारे यहाँ भी, दस परसेंट है हमारे यहाँ, हैं वही निकम्मे लोग जिनको काम तो करना नहीं है, आ जाए बस। अरे भाई जब आप हाथ पैर नहीं हिलाओगे तो कहाँ से आएगा? आप चाहते हो तावीज़ के ज़रिए से माल मिल जाए। अकल के अंधो, अगर तावीज़ के ज़रिए से माल मिलता तो मौलवी सबसे ज़्यादा मालदार होता। अगर Dhirendra Shastri इतना ही बड़ा चमत्कारी होता तो उसे ज़रूरत क्या थी ये सब आडंबर रचाने की, लाखों रुपया खर्च करके पंडाल लगाने की और इतने लोग अपने अनुयायी रखने की। वो तो चमत्कार करके अडानी अंबानी नहीं बन जाता। वो क्यों कहता है आपसे कि दान दो, आपसे क्यों चंदा मांगता है वो? इसलिए कि वो चमत्कारी नहीं है। अगर चमत्कारी होता तो उसके पास तो सब कुछ होता। मेरे सामने बैठा हो Dhirendra Shastri को, अगर मेरी बात बता दे तो मान जाऊंगा।
वो कहते हैं कि hindu rashtra बनकर रहेगा जो भारत है।
नहीं बनेगा। उसका जवाब, उसका जवाब योगी जी ने दे दिया, ये कह दिया कि ये hindu rashtra था, है और रहेगा। यानी जो आदमी कह रहा है वो बेवकूफ़ है। यानी जो आदमी कह रहा है कि बनेगा वो तो बेवकूफ़ हो गया, क्योंकि वो तो कहते हैं है, था, है और रहेगा।
उनकी इस बात में मैं इसलिए उनको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हूँ क्योंकि जहाँ मेजोरिटी होती है जिसकी, भाई उसको उसका एहतराम किया जाता है। यहाँ हिंदुओं की मेजोरिटी है तो हम भी उनको बड़ा भाई मानते हैं। ठीक है, अगर वो अपनी सोच से सोचते हैं कि भाई hindu rashtra है ये, ठीक है, अच्छी बात है। संविधान तो ख़त्म नहीं हुआ ना, संविधान तो है। जिस दिन संविधान ख़त्म होगा फिर हम आपत्ति जताएंगे अपनी कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है। आज अगर संविधान है और संविधान के अकॉर्डिंग हमें ट्रीट किया जा रहा है, ये सारे धर्मों को ट्रीट किया जा रहा है, तो हमें क्या एतराज़ है? वो कहते रहे कि साहब hindu rashtra है ये।
तो जोकर मतलब किसी अ, अ, इंसान को जो लोग उनको मानते हैं, उनको बहुत रिस्पेक्ट कर रहे हैं, उनकी बात मानते हैं, उनको जोकर कहना कहाँ तक सही है?
भाई वो कथावाचक ही तो है, कथावाचक ही तो है। वो कभी कहता है कि मेरे पास शक्तियां हैं, मैं शक्तियों से, कभी कहता है कि मैं ये नहीं कहता कि मेरे पास सब कुछ है, मेरे पास तो कभी-कभी आ जाता है बजरंग बली की तरफ से। उसकी बातों में विरोधाभास है, आप सुन के देखिए। तो मेरा कहना यह है कि धर्म के नाम पर जो आदमी इस तरह की बातें करता है, मैं उसको, चाहे वो मुसलमान हो चाहे हिंदू, मैं पाखंडी मानता हूँ उसको। मैं उसको सही न मौलवी मानता। बहुत सारे पीर फ़कीर आपने ऐड देखे होंगे, गाड़ियों पर भी लगे हुए, चौबीस घंटे में प्यार, चौबीस घंटे में माल, सास बहू का कलेश ख़त्म, ये सब पाखंडी लोग हैं। इनके हाथ में अगर ऐसा है तो दुकान लगाने की ज़रूरत ही नहीं ना मेरे भाई।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।